गैस क्या होगा जब एक हाइड्रोलीक प्रैस के निचे फॉ इल पिपर को बार बार मोड करके रखा जाएगा क्या ये फॉ इल पेपर ठोस लोही की तरह हो जाएगा और अगर खौलते हुए लावा को आइफॉन के ऊपर डाल दिया जाए तो इस आईफॉन का क्या हाल होगा और जब laser light को phone के camera के उपर focus किया जाए तो उस phone की camera का क्या होगा उसे देखकर आप जरूर चौक जाएंगे तो guys आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए दुनिया के कुछ ऐसे experiments दिखाऊंगा जिन्हें आपने अब से पहले कभी नहीं देखा होगा जिसमें अगर हम hydraulic press के नीचे कुछ भी रख देते हैं तो ये उसको चप्टा कर देती है ऐसे ही क्या होगा जब hydraulic press के नीचे aluminum paper को रखा जाएगा तो गए सबसे पहले hydraulic press के नीचे इन CD cassettes के 20 pieces को रखा गया और फिर उसके बाद जब hydraulic press से इनके उपर pressure लगाया गया तो उसके बाद कई किलो वजन लगाने के बाद ये cassettes बीच में से तूटने लगती है और फिर उसके बाद जब इसी hydraulic press के नीचे CD के 80 pieces को रखा गया उसके बाद जब hydraulic press से इन सभी CD को दबाया गया तो ये सारी के सारी CD high pressure की वज़े से दबतो जाती है लेकिन बहुत जादा high pressure होने के वज़े से ये CD या बीच में से तूटने लगती है और बहुत सारी cassette के course में तो cracks भी आने लगते है और फिर इसके बाद जब finally इन cassettes के उपर बहुत जाद high pressure डाल दिया जाता है तो फिर तो ये सारी की सारी 80 cassettes बीच में से ही तूट जाती है और इन में से कोई भी ऐसी cassette नहीं बची ज चलाने लायक हो और इसके लावा जब hydraulic press के नीचे golf ball को रखा गया तो इस golf ball के उपर pressure लगते ही ये फट जाती है और फिर इसके अंदर से बहुत सारी ऐसी चीज़ें निकलती है जिनका यूज इस ball को बनाने के लिए किया जाता है और इसके अंदर से निकलने वाले material को करेंगे तब इसका कुछ नहीं बिगड़ेगा तो आज इसे hydraulic press के उपर रख कर देखते हैं कि इसका क्या हाल होगा तो इस ball को hydraulic press के नीचे रखा गया तो फिर hydraulic press के प्रेसर लगते ही इस ball का एक एक धागा ऐसे फटता है जो कि ये बाकाय में देखने के लायक होता है इस ball के अंदर की सारी चीज़े निकल कर भारा जाती है और छोटे छोटी पीसिस में डिवाइड हो जाती है जैसे कि आप अभी अपनी स्कीन पर इस वीडियो को देखी रहे हैं अब गैस जब इस hydraulic press के नीचे aluminum paper की एक बड़ी सी ball को बना कर रखा गया जिसके बाद इसके उपर प्रेसर लगाने के बाद ये ball बहुत जल्दी दबती चली जाती है और फिर उसके बाद इसी foil paper को मोड़ कर hydraulic press के नीचे फिर से रख दिया जाता है जिसके बाद इस aluminum paper की उपर प्रेसर लगते ही ये और भ guys next laser experiment guys इस laser के बारे में तो आप मेंसे बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि इसके बारे में नहीं जानते होंगे ये laser light इतनी ज्यादा strong होती है कि अगर आप इसे किसी भी चीज़ के उपर focus कर देते हैं तो ये उसे जला कर राख कर देती है ऐसे ही जब इसी laser को toilet paper के bundle के उप आए गया तो ये laser light इस bundle में छेट करती हुई सीधा इस माचिस की तीली में जाके लगती है जिसके बाद इस माचिस की तीली में भी आग लग जाती है अब गईस जब यह एक laser light इतनी जादा बन जाता है लेकिन सेकेंड टाइम में इस phone का camera ही खराब हो जाता है जिसके बाद इसका camera विल्कुल भी काम करने के लायक नहीं बचता है अब जब इन्हीं laser lights को phone की डिस्प्ले के ऊपर फोकस किया जाता है तो इस phone की डिस्प्ले के ऊपर छूड़ शूड़ बन जाते हैं अगर कुछ समय तक और इस laser light को phone के ऊपर ही फोकस करा हुआ छोड़ दिया जाता तो जायद ये laser light phone के अंदर ही छेद कर देते हैं अब गैस नेक्स्ट है lava versus blood proof glass गैस ये blood proof glass इतना जादा strong होता है इसके ऊपर अगर आप blood से भी fire करते हैं तो भी इसका कुछ भी नहीं होता है लेकिन तब क्या होगा जब इसी blood proof glass के ऊपर खौलता हुआ लावा डाल दिया जाएगा तो गैस सबसे पहले इस lava को normal window glass के ऊपर डाला गया तो उसके बाद इस glass के ऊपर लावा गिरते ही ये glass पूरी तरह से तूट जाता है ऐसे ही जब इस खौलते हुए lava को एक blood proof glass के ऊप अब डाला जाता है तो सबसे पहले तो इस glass के ऊपर के लिए यह जलती रहती है लेकिन नीचे से glass के ऊपर एक भी crack नहीं आता है और फिर जब तक ही खौलता हुआ लावा जलता रहता है तब तक ही लावा इस blood proof glass को जलाता ही रहता है लेकिन बहुत समय तक तो इस lava का glass के ऊ आइफोन कोछी सेकिंड्स में चलना चुरू कर देता है और फिर उसके बाद इस आइफोन की बैटरी ही ब्लास्ट हो जाती है अब गया सबसे पहले स्रेडिंग मसीन के अंदर इस छोड़ी सी कार को डाला गया जो कि स्रेडिंग मसीन की फास्ट स्पीड की वजह से इससे ब और पिर इस बाद जाताय है और फिर उसके बाद जब इस रहांस से पहलते ने लगता है और इसके छोटे-छोटे-चोटी नीचे ही जमां होने लगते हैं गवाइब नेक्स्ट वॉफल ऐरन वर्सिस गमी वाटरमेलन गाईज अब एक वॉफल ऐरन के ऊपर गमी वाटरमेलन को रखा जाता है तो यह देखने में ही इतना ज्यादा यमी लग रहा होता है तो जब यह हीट के कॉंटेक्ट में आएगा तो उसके बाद इस गमी का क्या ह लगा यह मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं एक और नहीं ट्रस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए